तो ये लीजिए, स्पेशल कटोरी चाट बनके तैयार है। तो आप भी बनाना चाहते हैं, अपने परिवार को कुछ स्पेशल बना के खिलाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें एंड वीडियो को लास्ट तक देखें। तो अब यहाँ पे हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, उसमें दो कप मैदा डालेंगे, वन फोर्थ के इसमें हम ऑयल डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल दें, अजवाइन डाल देंगे, कलौंजी डाल देंगे जिसको हम लोग मंगरेला बोलते हैं। सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तेल में बिल्कुल भी गुठलियाँ हो जाती है तेल डालने से, तो बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, अच्छे से मिला लें। देखिए इस तरीके से आटे की बाइंडिंग होनी चाहिए, तो इसमें समझ जाइए मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें हम लोग थोड़े थोड़े पानी डाल के अच्छे से आटे को गूँथ लेंगे, बहुत ज़्यादा ढीला नहीं, थोड़ा सख्त ही गूँथेंगे और बस इसे दस मिनट कवर करके रख देंगे। दस मिनट देख सकते हैं थोड़े से आए मैदे ढीले हो गए हैं, तो इसे एक बार हम लोग और मिला लेते हैं। इसको हम लोग छोटे छोटे बॉल्स बना के तैयार कर लेते हैं पहले। तो इसी तरीके से आपको सारे बॉल्स बनाना है। तो बन गए हैं सारे बॉल्स मैंने बना लिए हैं। तो अब इसको हम लोग थोड़ा सा मैदे से डस्ट कर लेंगे और बस इसे हम लोग पूड़ियाँ से थोड़ा सा इसका साइज बड़ा रखेंगे और इसे हम लोग बेलन की मदद से बेल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक गिलास ली हूँ और इसे हम लोग, आपको तेल या किसी भी चीज़ से कुछ भी नहीं करना है, बस एक गिलास लीजिए। नॉर्मली इसमें हम लोग इस तरीके से कटोरी का शेप दे देंगे। फिर यहाँ पे मैं एक कटोरी ली हूँ, इसमें भी हम जो पूरियाँ बेले हैं इसको हम लोग कटोरी की साइज बना लेते हैं। तो दोनों तरीके से आप बना सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। अब बस यहाँ पे तेल गरम है तो गर्मा गर्म तेल में इसे डाल देंगे और इसे हम लोग पका लेते हैं। तो ऊपर से तेल डालते जाइए ताकि आपका इजीली मतलब गिलास से कटोरियाँ निकल जाए, बहुत इजीली निकल जाती हैं। तो ऊपर से तेल डालने से अपने आप छोड़ने लगते हैं। देखिए कितनी आसानी से निकल गए। तो जब आप इसमें डालें तो तुरंत ही ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल, गरम तेल डालने लगे तो इजीली छोड़ देते। तो पलट के दोनों साइड से अच्छे से पका लेंगे। तो बस ये अच्छे से पक गए हैं, देख सकते हैं इसका कलर भी कितना गोल्डन हो गया। तो इसे हम लोग निकाल लेंगे। तो छन्नी की मदद से इसे छान ले, एक्स्ट्रा तेल निकल जाते हैं। और बस इसी तरीके से मैंने पंद्रह सोलह ये कचौड़ियाँ बना के तैयार कर लिए हैं। तो देखिए सारे बन गए हैं। तो अब हम लोग इसका स्टफिंग बनाएंगे। तो एक कुकर लिए, एक कप चना डालेंगे इसमें, एक कप से थोड़ा सा कम इसमें पानी डालेंगे, हल्दी डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक, ये हम गरम मसाला डाले हैं और यहाँ पे तीन आलू डाल देंगे। अच्छे से एक बार मिला देंगे और बस इसे कवर करके गैस पे चढ़ा देते हैं और इसे हम लोग चार सीटी लगने तक पका लेंगे।
और ये आप चाहें तो काबुली चना का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैं बनाई हूँ इसीलिए आपको बता रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए थोड़ा सा इसमें में नमी है तो ये अच्छा है, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं रखने हैं चने को। तो बस हम लोग स्टफिंग करते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें रेडी है। तो हम ले लेंगे एक कचौड़ियाँ, इसमें हम पहले आलू डालेंगे, फिर चने डाल देंगे, फिर टमाटर डालेंगे कटा हुआ, फिर नमक स्वाद के अनुसार, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। यहाँ पे डालेंगे इमली की मीठी चटनी। तो इमली को एक घंटे फुला ले, उसका पल्प निकाल के चीनी के साथ पका ले थोड़ा सा। फिर यहाँ पे धनिया की चटनी थोड़ी तीखी डालेंगे। फिर यहाँ पे मीठी दही डाल देंगे, फिर थोड़ा सा सेवइयाँ डाल देंगे ऊपर से, काफ़ी अच्छा क्रिस्पी मतलब लगते हैं खाने में, बहुत टेस्टी लगता है। अनार के दाने डाल देंगे थोड़ा सा, इससे लुक भी चेंज हो जाता है एंड क्रंची टेस्ट देता है। जो इसका टेस्ट है ना, मतलब अमेजिंग है, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। जिसे भी खिलाएंगे वो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो आप अपने परिवार के लिए किसी को स्पेशल टाइम पे आपको कुछ बनाना है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। एंड वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बस आप बनाएं और।